हेलो दोस्तों, विजेंद्र जी का सवाल है, सर मैंने आईटीआई मशीनिस्ट से की है और पॉलिटेक्निक सिविल से कर रहा हूँ, क्या ये मेरा फ्यूचर के लिए बेटर डिसीजन होगा? तो विजेंद्र जी, जैसे आपने बताया कि आपने आईटीआई मशीनिस्ट ट्रेड से की है और अब अब, अब आप पॉलिटेक्निक सिविल ट्रेड से कर रहे हैं, तो ऐसे में आपके इस सवाल को पढ़ने के बाद ये चीज़ समझ में आती है कि या तो आपने जब आईटीआई मशीनिस्ट ट्रेड से की वो केवल अपने सर्टिफिकेट के लिए की है, क्योंकि जब आप केवल सर्टिफिकेट की अहमियत ही समझते हैं तो ऐसे कंडीशन में फिर आपके डिसीज़न आपके साथ लंबे समय तक नहीं टिकते। और अब जैसे अब आप बता रहे हैं कि आपने, मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आई कि आईटीआई में जब आपने मशीनिस्ट ट्रेड ली तो क्या सोच के ली, उसके बाद जब आप पॉलिटेक्निक करने गए तो फिर आपने ट्रेड क्यों चेंज करी, ये मैं समझ नहीं सकता। तो एक चीज़ समझिए कि जिस तरह से आपने आईटीआई मशीनिस्ट ट्रेड से करी, अगर आप उसी तरह से सिविल ट्रेड से करने वाले हैं, यानी केवल सर्टिफिकेट की ही आप सोच रहे हैं कि जो होगा सर्टिफिकेट से होगा, तो फिर आप भारी भूल कर रहे हैं। ये चीज़ समझिए कि या तो अगर आप आईटीआई करें या पॉलिटेक्निक करें या बीटेक करें, कोई सा भी सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, डिग्री अगर आप केवल उस कागज़ के लिए कर रहे हैं तो फिर आप बहुत भारी भूल कर रहे हैं। हमेशा ध्यान रखिए कि जो आपका कागज़ है वो केवल उसकी वैल्यू केवल बीस परसेंट है। आपकी, आप अपनी ट्रेड को किस तरह से ले रहे हैं, किस तरह से उसका काम सीख रहे हैं और कितनी मेहनत कर रहे हैं, ये बातें अस्सी परसेंट मैटर करती है आपके बेटर करियर के लिए। तो अब मैं ये देख के बिल्कुल नहीं बता सकता कि सिविल ट्रेड लेने के बाद, अब ऐसे ट्रेड चेंज करने के बाद आपका जो फ्यूचर है क्या होने वाला है, मैं बिल्कुल नहीं बता सकता। लेकिन एक बात की गारंटी दे रहा हूं कि अगर आप केवल सर्टिफिकेट के लिए ही आपने मशीनिस्ट ट्रेड से कंप्लीट करा और केवल सर्टिफिकेट को ही सोच रहे हैं सब कुछ इसी से होगा और फिर सिविल ट्रेड से कर रहे हैं, तो फिर आप समझिए कि ये बहुत भारी भूल आप करने जा रहे हैं, आपको दिक्कत आने वाली है। तो मेरा सभी स्टूडेंट से ये मैसेज है कि कभी भी अगर आप किसी भी ट्रेड से आईटीआई करने जाएं तो हमेशा सोच समझकर हर ट्रेड के प्लस माइनस अच्छे से जानने के बाद ही उस ट्रेड में एंट्री लें। अब अगर मैं कहूँ कि जो मशीनिस्ट ट्रेड है ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत आती है और जो सिविल ट्रेड है ये अलग सिविल इंजीनियरिंग के अंतर्गत आती है। तो ऐसे में ये चीज़ कंफर्म है कि मशीनिस्ट ट्रेड का बेनिफिट सिविल ट्रेड से पॉलिटेक्निक करने के बाद, के बाद दोनों का बेनिफिट आपको नहीं मिलने वाला। लेकिन अगर अब आप सिविल ट्रेड को बहुत अच्छे से करें, सिविल ट्रेड का जितना भी काम है दिल लगा के मन लगा के अगर सीखें, तो फिर आप कह सकते हैं कि सिविल ट्रेड में आप बहुत अच्छा कुछ कर सकते हैं। और अगर मेरी पर्सनल राय आप जानें तो मुझे लगता है सिविल ट्रेड Best Trade में है पॉलिटेक्निक में, लेकिन उनके लिए जो अपनी ट्रेड के काम को सीरियसली ले लेते हैं और अच्छे से उस काम को करते हैं, सीखते हैं। और ये बात भी बहुत मैटर करती है कि उसके बाद जब आप जॉब करने जाएंगे वहाँ पर आपका रवैया क्या रहेगा, क्योंकि सिविल ट्रेड एक ऐसी ट्रेड है कि जिसका स्कोप पॉलिटेक्निक के हिसाब से सबसे बेस्ट ट्रेड में है गवर्नमेंट जॉब के लिए। जो गवर्नमेंट जॉब्स आती हैं सबसे ज़्यादा सिविल ट्रेड में आती हैं। इसके अलावा प्राइवेट में भी सिविल ट्रेड में अगर आपका एज अ फ्रेशर वाला जो संघर्ष वाला पार्ट है दो से तीन साल का, वो आपने अच्छे से काट लिया तो फिर वहाँ पर भी बहुत अच्छे पैसे आपको मिलते हैं। इसके अलावा मुझे ये ट्रेड इसलिए पसंद है कि चाहे वो प्राइवेट जॉब हो या गवर्नमेंट जॉब हो, इसके अलावा अगर आप खुद भी आप कुछ न कुछ काम अपने साथ इसका करते चले जाएं, यानी जैसे कंस्ट्रक्शन वाला है तो नक्शे बनाना, छोटे मोटे घर बना के, ठेके पे घर बना के उसको दे देना, बना के सेल कर देना, इस तरह के ढेरों काम हैं जो सिविल जो इंजीनियर होते हैं, जो पॉलिटेक्निक वाले होते हैं, बीटेक वाले होते हैं, वो मज़े से कर सकते हैं। अब वही है कि अगर आपका इंटरेस्ट होगा तो आप इतना लंबा सोच सकते हैं। अगर केवल सर्टिफिकेट ही आपकी सारी उम्मीदें हैं, सर्टिफिकेट से ही आपकी सारी उम्मीदें हैं, फिर तो भैया भगवान मालिक है आपका। तो भाई सारे स्टूडेंट्स इनकी गलती से ध्यान दें। अब मैं मैं ऐसा भी नहीं कह रहा कि ऐसा ही है, बट क्योंकि अभी तक का जो अनुभव रहा है स्टूडेंट को देखने के बाद, तो उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। और पॉलिटेक्निक और आईटीआई के बारे में इतने अच्छे से मैं इसलिए जानता हूँ क्योंकि पॉलिटेक्निक मैंने की हुई है मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, और आईटीआई में मैं टीचर हूँ दस सालों से, तो यहाँ के बच्चों का रग रग से वाकिफ़ हूँ कि भैया ओवरऑल क्या इनका नज़रिया रहता है। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आके बताएं इसके अलावा आपका क्या मानना है। तो इसके अलावा अगर आपका भी किसी तरह का कोई क्वेश्चन है, कोई मुश्किल है आपके साथ, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आके मेरे से पूछें। तो अगर आपका सवाल अच्छा हुआ तो आपके सवाल पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। और इसके अलावा अगर मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो घंटी बगल में है लाल वाली, उसके कान खड़े कर दीजिए, क्योंकि इस तरह की वीडियोज़ में भी लेके आता रहता हूँ। इसके अलावा मेरी जो प्लेलिस्ट है उसमें हर एक टॉपिक पर वीडियोज़ हैं आईटीआई या पॉलिटेक्निक से रिलेटेड, तो वहाँ जाकर अगर आप प्लेलिस्ट को ज़रा खिसकाएंगे तो वहाँ पर भी आपको बहुत से ऐसे टॉपिक आपको मिल जाएंगे जो आपके बेहद काम के होंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।